Hello friends, welcome to this video and in this video we are going to cover point number 1.3 of chapter number 1 that is python environment setup, installation and working of IDE इससे पिछले वाले वीडियो में हमने cover किया था point number 1.1 and 1.2 और आज हम करेंगे 1.3 अगर आपको ऐसे ही point to point सीखना है तो प्लीज सस्क्राइब आर चैनल to get a point to point videos regarding python subject, we will cover another subject too so see steps for installing a python, there are only three main steps to install a python first download the installer from python.org means what आपको पले वेबसाट पे जाना है कौंसी वेबसाट just wait I will explain first then I will show the status okay so first आपको python.org इस वेबसाट पे जाना है ये वेबसाट आपको chrome बर मिलेगी this python.org is official python website okay इसके बाद आपको install करना है install करने के बाद आपको check करना है कि वो आपके laptop में है या नहीं तो इसके लिए आपको verify करना पड़ेगा verify कैसे करेंगे हम command prompt open करेंगे और ये command डालेंगे python आइफन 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 वर्जन ये command डालेंगे और ये सारा step में बताता हुग आगे देखो so first open chrome and search python install or install python whatever you want go to python.org official website and click on download python okay after clicking on it this interface will be open okay now you can see on the website but to install the latest version of python you have to click on this button download python 3.13.1 okay मैंने पेले ही install किया था इसलिए मैंने आपको बस ये ppt में screenshot डाले हैं आपको समझाने के लिए यहाँ तक मैं latest है उसके बाद का screenshot है वो मैरे पेले वर्जन का था okay वही मैंने डाला है आपको बताऊँगा इस पर click करने के बाद आपका download start होगा ये download start होगा python 3.13.1 क्लिक करने के बाद SI interface open होगा अभी आप देखरों 3.11 है मतलब है पेले वाले वर्जन का मैंने screenshot डाला है आपको कोई problem नहीं सेम ही है अभी देखो क्या करना है पहले आपको इस पर click करना add python.exe to a path मतलब आपको control panel में जाने के बाद environment set करने के कोई जुरूत नहीं है automatic सारी setting करता है कि add python.exe.path to path ये click करने के बाद automatic सारा setup होता है अगर आपने click नहीं किया तो आपको पहले वो edit environment setup में जाना पड़ेगा आपको बिन का path आपकर करके वहाँ डालना पाड़ेगा अगर वो नहीं करना है तो आप add python.exe to path को click करो फिर install now पर click करो install now पर click करने के बाद आपका python install हो जाएगा अगर देखो मेरा 3.11.1 था उसके बाद मैंने 3.13.1 किया अगर आपने वापस 3.13.1 को install किया तो ये interface आजाएगा ये interface आपको नहीं आएगा ठीके समझ में आए क्या बोला मैंने ओके तो आप यहां से अप अन इंस्टॉल कर सकते हो रीपेर कर सकते मोडिफाय कर सकते है ये आपकी कोई काम की चीज़ नहीं इंस्टॉल करने के वाद इंस्टॉल हो जाएगा अगर आपको चेक करना है या कि Python हुआ है के नहीं इंस्टॉल आपके कमांड तो आपको कमांड प्रॉम्ट ओपन करनेगा कमांड करते हैं Windows प्लस आर्ट हम क्लिक करेंगे उसके वाद यह कमांड प्रॉम्ट ओपन हो जाएगा फिर आपको यह कमांड डालनी है Python space hyphen hyphen वर्जन यह कमांड डालने के बाद आपके लैप्टॉप में या PC में कौन सा Python का वर्जन यह वो डिस्पले हो जाएगा अभी इसके बाद हम करेंगे इसके working of IDE अमारे अगली वीडियो में कि हम कैसे इसको यूज करेंगे ओके तिल देन थैंक यू आई होब 1.3 पॉइंट इस क्लियर